आप देख रहे हैं एंगलो इंडियन न्यूज साज की तह तक दसको नमस्कार आईए नज़र डालते हैं दिन भर की तमाम बड़ी ख़वरों के तरफ ख़वरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हैं एंगलो इंडियन न्यूज के साथ ख़वर आरिये च्ववेपूर कानपुर नगर से जहां गोपाष्टमी के आवसर पर स्यामजी रामजी गोषाला गोरी लखा में किया गया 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 माता का पूजन चोवेपूर गुपास्टमी के अवसर पर चोवेपूर छेत्र के गराम लौखी गौरी लखा में स्याम जी राम जी गौसाला में गौव भूजन कारेक्टरम पंडित राम चितरपाथी, राश्ट्री सन्योजग गंगा गाय गरीव एवं पसु चिकित्सा अधिकारी चोवेपूर गौविंद यादो द्वारक किया गया गौपास्टमी के अवसर पर सरपतम सभी गौव माता का विदी विधान से आरती एवं हवन पूजन किया गया जिसमें गौव माता को भोजन वह अन्ने मिस्ठान भी खिलाया गया तत्पस्चाद वहां पर पसुच्चि यादो के देखरेक्में किया गया जिसमें गौव माता का स्वास्ति परिच्षंट किया गया गया एवं निहसुलग दवा भी दिगई इस अवसर पर पंडित राम-जीतेर पाथी राश्टी संयोजक ने कहा गाय हमारी माता है हम सभी के लिए पूजनी है हम सभी को गव माता की सिवा करनी चाहिए इस अवसर पर बस सिक्षा अधिकारी डाक्टर गविंद यादो ने पसु पालन विभाग से जोड़ी विफिन जानकारी गरीबों को दी उन्होंने बताया कि पसु पालन विभाग द्वारा चलाई जा रही इन योजनाओं का लाव सभी को दिलाना है यही अमारी प्राथिमिक्ता है इस अवसार प्रमक्य रोप से पसुधन प्रसार अधिकारी अनिल कुमार सिंग चौहान पसुधन प्रसार अधिकारी देवधत विने त्रिपाठी वेक्सिनेटर सौरप त्रिपाठी आधिचेत्रिय ग्रामीन कारेक्टरम चत्री लोग ग्रामीन कारेक्टरम में उपस्तित रहे चोवेपूर कांटपूर्णगर से समवाधाता सर्वे सचान की खास रिपोर्ट एंगलो इंडियन न्यूज आप देख रहे हैं एंगलो इंडियन न्यूज सच की तहता खबरों जुड़ने के लिए चैनल को लाइक वर सब्सक्राइब अवस्ट करें धन्यूज